मेरे सभी मित्रों को रादे रादे मैं हूँ दीपक गोस्वामी और एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल बैंकर चिंता मनी मैं मित्रों आजकर मेरे कई दोस्तों का मुझे फोन आ रहा है और उनके सामने बहुत बड़ी समस्या हो गई है ये प्रोफाइल पासवर्ट की profile password वो भूल गए है और profile password set करने के लिए जो security question जो hint question होता है वो भी भूल गए है तो वो बहुत परेशान चल रहे हैं और वो अभी तक यही सोचते हैं कि profile password reset करने के लिए hint question का होना बहुत जरूरी है अगर आप hint question भूल गए हैं तो branch में जाना पड़ेगा तो दोस्तों अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप आपका profile password भूल गए हैं और hint question भी भूल गए हैं कि आपको branch जाने के जरूरत नहीं है आप आपका profile password घर में बैटके भी reset कर सकते हैं तो मैं आपको profile password reset करने के दो तरीके बताऊंगा पहला तरीका आप browser के थू होगा कि browser में हम जाके कैसे अपना profile password reset करेंगे और दूसरा तरीका मैं बताऊंगा कि योन अप्लिकेशन से हम कैसे profile password reset करते हैं मैं guarantee देता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो देखने के बाद आप जो है योनो अप्लिकेशन यूज करना सुरू कर देंगे क्योंकि योनो अप्लिकेशन एक user friendly application है और उसको चलाना बहुत आसान है मैं आपको दोनों तरीके दिखाने वाला हूँ और दोनों में खुद आप difference देखिएगा फिर आपको निर्णे करना है कि आप browser यूज करेंगे या फिर योनो अप्लिकेशन यूज करें तो चलिए देखते हैं profile password reset करने के तोनों में थे आप Google Chrome पर जाते हैं आप पर मैं टाइप करता हूँ Line SBI Line SBI में State Bank of India सेलेक्ट करना है उपर वाला के बाद personal banking में login के बाद continue to login तो आप यहाँ पर आपका username और password डालके आप login करते हैं चलिए मैं login करता हूँ कुछ इस तरह से open हो जाता है यह यहाँ से हम आप मारे profile section में जाते हैं यह account and profile देखिए इस तरह की से open हो जाता है यह account section में profile पर click करते हैं इस तरीके से menu हमें देखते हैं माई profile में जाता हूँ मैं यहाँ पर मुझे profile password डालना है लिकिन मैं profile password भूल गया हूँ तो forgot profile password पर click करते हैं OTP जो के मेरे mobile पर भेज़ दिया है इनोंने OTP देखता हूँ मैं OTP आया है ठीके submit कर देते हैं OTP जब आपके पास आ गया तो फिर यहाँ तीन option हमें दिये गया है Using hint question अगर वो hint question भी याद नहीं है तो by visiting branch branch में जाके change कर सकते हैं reset करवा सकते हैं Approval through ATM debit card सबसे बढ़िया तरीका मुझे यह लगता है Approval through ATM debit card तो पर click करता हूँ मैं आसे चोबी account आपको select करना जिसका ATM आपके पास है जिस account का account select करके जैसे मैं ले लेता हूँ saving account IBM condo और proceed यह देखिए इस तरीके से कुछ आता है यह मेरा card एक active है इसको select करके confirm करते हैं बस यहाँ पर हमको month expiry card holder name, pin वगरा डालके proceed करना है फिर हमको automatic new password बनाने को बोलेगा हूँ तो एक तरीका तो यह है अब मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ जो कि बहुत ही भैतरी और बहुत आसान है यह सब करने की जरूयत नहीं है योन application में जाते हैं यहाँ मैं login कर लेता हूँ कुछ ऐसी screen आएगी तो उस screen में हमें जाना है service request में service request के बाद हमें profile section के नीचे वाला एक setting दिया हुआ है इस पर जाना है यहाँ देखिए यहाँ लिखा हुआ है reset profile password तो हम reset profile password पर click करेंगे बहुत ही आसान है internet banking profile password अगर आप profile password आपको याद नहीं है तो नीचे है forgot profile password उस पर click कर देते है यह देखिए यहाँ पर ना कुछ OTP मांगा ना कुछ मांगा यहाँ तो सीधे सीधे पूस्ता है security question याद है तो वो डाल डालिए और उसका answer दीजिए अगर वो याद नहीं है तो यहाँ ATM card नमबर ATM pin बस बाकि कुछ डालने की ज़रुवत नहीं है यहाँ पर ना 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 expiry वगरा कुछ नहीं ATM card का number डालिए ATM का pin डालिए submit कीजिए और अपना password चेंज कर लीजिए तुरन तूसरी screen आजाएगी password चेंज करने के लिए दोस्तों कितना बहतरिन है UNO F वास्तब में बहुत अच्छा है इसको यूज करके देखिए profile password के लिए आपको browser में जाने की जरुवत नहीं है आपके application में सब कुछ मौजूद है बस आपको एक बार इसके अंदर गुसना है और हर menu को बारी कीसी देखना है देखा दोस्तों आपने कि यूणो application से profile password डिसेट करना कितना असान है केवल ATM नंबर ATM पिन की जरुवत पड़ती है और आपको किसी भी चीज की जरुवत नहीं है जबकि browser में आपको बहुत कुछ डालना पड़ता है वो सब यहां डालने की जरुवत नहीं है फटा फट आपका profile password डिसेट हो जाएगा तो दोस्तों अगर मेरा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे ज्यादा से आदा लोगों तक शेर कीजिए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा ताकि लगाता नोटिफिकेशन आपके पास आते रहें मैं फिर मेरूंगा एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए राधे राधे, बाई बाई